तो 19 जुलाई को कहा गया है कि एग्जाम हो सकता है, शायद मेरे ख्याल से ऐसा उसमें कहा गया है फ्रेंड्स, लेकिन इस पर भी अभी भी आपको 50-50 की राय बनी हुई है। लेकिन फिर भी मैं एक कहूँगा फ्रेंड्स आप सभी लोगों को कि अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको छोड़िए नहीं, बीच में आप इसको लेके चलिए और 19 जुलाई को अपना एक डेडलाइन लीजिए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका लास्ट एंडिंग पॉइंट पर आप कैसे करें तैयारी, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगी और किस तरह पढ़नी है। और मैं यहाँ पर शुरुआत करता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए मेरे पास सिलेबस है और बस दोस्तों मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए इसका जो है मैं आपको डिटेल्स चाहिए वीडियो तो मैं आपको लाऊंगा, लेकिन फिलहाल मैं बताता हूँ कि अभी इस इन दिनों आपको कौन कौन सी चीज़ करनी है, किस पर करनी है सबसे अधिक मेहनत। तो दोस्तों बता दूं फ्रेंड्स, सबसे पहले जो है आपका सबसे अच्छा जो आपको नंबर उठाने वाली कोई चीज़ है फ्रेंड्स, तो मेरे ख्याल से फ्रेंड्स आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है। और ये कहूँगा फ्रेंड्स ये टीचिंग एप्टीट्यूड की मेरी ऑलरेडी तेरह क्लास आ चुकी है, एक से लेकर तेरह तक, और उन सभी तेरह क्लास का लिंक आपको मैं दे रहा हूँ अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके फ्रेंड्स वो कीजिए। और उससे जुड़ी हर पीडीएफ भी अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल पर एंड मेरे व्हाट्सअप ग्रुप पर भी अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आप और जाकर उसको आराम चुटकी से ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे आपको पॉइंट मैं पहले बताऊंगा फ्रेंड्स पॉइंट ऑफ व्यू से कहां से आप नंबर उठा सकते हैं, ये थोड़ा सा बात करेंगे हम साइकोलॉजी की, उसके बाद हम फिर चलेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि सबसे पहले आपको टीचिंग एप्टीट्यूड है आपको यहाँ पर कैरी कर लेनी है, क्योंकि टीचिंग एप्टीट्यूड एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां से आपको काफ़ी ज़्यादा फ्री में नंबर मिलेगी। क्योंकि फ्रेंड्स ये टीचिंग एप्टीट्यूड जो क्वेश्चन है वो आपको थोड़ा बहुत साइकोलॉजी अर्थात आप अपने अंडरस्टैंड पावर से इसे काफ़ी आसानी से समझ कर बना सकते हैं। इसमें ऐसा फ्रेंड्स ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको बिना याद किए हुए बस आप थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की मदद से आप इसमें अच्छा खासा नंबर उठा सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये 25 नंबर के आसपास ये पूछता है क्वेश्चन, तो मैं ये कहूँगा कि अगर आप थोड़ा भी अंडरस्टैंड पावर रखते हैं या फिर थोड़ा बहुत भी नॉलेज है टीचिंग एप्टीट्यूड में, तो आप यहाँ से एक अच्छी खासी नंबर कम से कम 18 से लेकर 20 नंबर तो उठा ही लेते हैं। 25 में 25 नहीं बोलूँगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका आंसर ए भी लगता है और बी भी लगता है। तो प्रैक्टिस है तो आप आराम से 18 से 20 नंबर इसमें आप आराम से उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको हो गया टीचिंग एप्टीट्यूड की। तो यहाँ से आप इसको इस पर ध्यान दीजिए और इस जितनी भी चैप्टर दी हुई है उस पर डिटेल्स पूरा की पूरी चीज़ पढ़िए। और मैंने एक से लेकर तेरह तक की क्लास की पीडीएफ मतलब वीडियो लिंक मैं दे देता हूँ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके वहाँ से फ्रेंड्स आप दे सकते हैं। तो अब मैं आता हूँ उसके पॉइंट के ऊपर में। अब दोस्तों यहाँ पर दूसरी बड़ी पॉइंट निकलती है जो कि आपको नंबर इंक्रीज करने वाली जो चीज़ है वो है फ्रेंड्स आपकी हिंदी। क्योंकि दोस्तों मैं हिंदी इसलिए ले रहा हूँ फ्रेंड्स क्योंकि मैं इंग्लिश नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि इंग्लिश जो तो बिहार बोर्ड वाले स्टूडेंट्स हैं उनको इंग्लिश में अभी भी प्रॉब्लम है। भले ही दोस्तों वो ट्वेल्थ पास कर लिए हुए हैं, ट्वेल्थ में भले ही उसने इंग्लिश में लिखा है या फिर ग्रेजुएशन भी पास कर लिए, उनके पास पूरी की पूरी अंडरस्टैंड पावर भी आ चुकी है, लेकिन तब भी वो अपने कुछ आलसीपन की मदद से अपना इंग्लिश नहीं सुधार रहे हैं और अभी भी वही गलथोतली में लगे हुए हैं। तो मैं उन लोगों को नहीं कहूँगा फ्रेंड्स, इसलिए दोस्तों मैं हिंदी लेके आया हूँ, इंग्लिश में आपको छोड़ के ही चला हूँ, ठीक है। तो आपको अब आता हूँ हिंदी में। तो फ्रेंड्स एक हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर अच्छा खासा इंक्रीजिंग नंबर बढ़ा सकते हैं। यस दोस्तों आपने सही सुना, आपको हिंदी में अगर नंबर बढ़ाना है तो बस कुछ पॉइंट्स जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोग को आसान भी लगती होगी, तो आप उस पॉइंट पर ध्यान दीजिए और उस पॉइंट्स के ध्यान देने के बाद आप आसानी से नंबर उठा सकते हैं। तो इससे दोस्तों क्या कीजिए, मेरी आपको ऑलरेडी आठ क्लास आ चुकी है, आठ नहीं माफ़ करना, पाँच से छः क्लास आ चुकी है, जिसमें आपको पीडीएफ के साथ में मैं आप लोगों को बता रखा हूँ कि हिंदी में कौन क्या कहाँ से पढ़े और कौन कौन टॉपिक्स में सबसे अधिक क्वेश्चन आती है। तो मैं उन सभी हिंदी के क्लास का एक वन बाई वन वीडियो अपने लिंक अपने बॉक्स में दे रहा हूँ, जाके जाके आप लोग को वन बाई वन हिंदी की सभी के सभी क्लास कर लीजिए फ्रेंड्स, और आपको वहाँ पर चार से पाँच नंबर इंक्रीज नंबर होगी। क्योंकि फ्रेंड्स इससे जो क्वेश्चन है आपको फिफ्टीन के आसपास आती है। ओके, तो जब जब फिफ्टीन के आसपास आती है फ्रेंड्स, तो मेरे ख्याल से इतना मुझे लगता है कि हर स्टूडेंट इसमें पाँच से छः नंबर तो फ्री में ले आएगा, क्योंकि उतना नंबर उनके पास होती है। वो लो, आपको लोकतिया, मुहावरे या फिर ऐसे कुछ सेंटेंस होते हैं जो कि काफ़ी आसानी से आप पढ़कर यहाँ से पाँच से छः नंबर आपको ले आएंगे आप यहाँ से, मेरे ख्याल से मुझे ये लगता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो बाकी जो बचे आपको दस नंबर एक्स्ट्रा, वो दस नंबर के लिए आपको मेरी क्लास करनी पड़ेगी, या फिर आप कहीं से भी क्लास कीजिए, या फिर कहीं किसी तरह का पीडीएफ भी पढ़ लीजिए, आपको बेनिफिट होगी। और फ्रेंड्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इसमें कौन से टॉपिक से कितना अधिक क्वेश्चन आता है और कौन से टॉपिक्स पर लास्ट एंडिंग पॉइंट पर ध्यान देना है फ्रेंड्स। तो इसके लिए दोस्तों आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और सब्सक्राइब करने में घंटे वाले भी क्लिक करना पड़ेगा। और जस्ट इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें आपको प्री प्लान बताऊंगा, सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट कौन से चैप्टर में कौन सा कितना नंबर आएगा और कैसे आपको पढ़नी है फ्रेंड्स, ठीक है। और फ्रेंड्स आपको होगा कि ये सर आपको कैसे पता था। गाइज मैं बता दूं कि मैं तीन से चार साल का जब मेरे पास प्रीवियस ईयर पेपर है उसको लेके मैं आपको यहाँ पर निकाला हूँ कंक्लूजन, वो मेरे कॉपी पर अभी भी लिखा हुआ है, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, उसके लिए दोस्तों आप नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिएगा। तो अब आते हैं यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट आपका नंबर उठाने वाला जो है, फिर आपको आता है यहाँ पर आपका रीजनिंग। जी दोस्तों सही सुना, रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां से आप काफ़ी आसानी से नंबर इसमें उठा सकते हैं, बशर्ते गाइस, बशर्ते इसमें आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स रीजनिंग मैं आपको तीन तीन बार बता दिया फ्रेंड्स, आपको एक है आपको दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड जिसको फ्री का नंबर देगा, बस आपके पास अंडरस्टैंडिंग पावर होनी चाहिए। और उसका दूसरा है आपका हिंदी, जो कि बिहार बोर्ड वाले हैं वो काफ़ी आसानी से पाँच से छः नंबर तो ले आएंगे, लेकिन एक्स्ट्रा दस नंबर लाने के लिए उनको थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। और मैंने आपको ये भी कहा कि टीचिंग एप्टीट्यूड की सभी सभी क्लास का लिंक और हिंदी की सभी क्लास का लिंक मैं आपको वन बाय वन दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। दोस्तों अब आते हैं यहाँ पर लॉजिकल रीजनिंग। दोस्तों रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर आपको सिर्फ प्रैक्टिस की मदद से, आपको इस पर याद नहीं करनी है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करने की मदद से और कुछ क्वेश्चन बनाने की आदत से आप इसमें अच्छा खासा नंबर ला सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने आपको कुल मिलाकर अट्ठारह से बीस क्लास, ठीक है, आपने सही सुना, अठारह से लेकर बीस क्लास मैंने करवा दिया। तो ये अठारह से लेकर बीस क्लास के पीडीएफ का लिंक देना तो, तो नामुमकिन बात है, लेकिन बट गाइज आप जाएंगे बिहार बीएड, जो मेरे चैनल पर टू ईयर्स का बिहार बीएड आपका प्लेलिस्ट है उसमें जाइए दोस्तों, उसमें सर्च कीजिएगा, आपको मेरी एटीन से ट्वेंटी क्लास की आपको लिंक मिल जाएगी, मतलब वीडियो लिंक मिल जाएगी, जाके वहां से देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप सिर्फ मेरे से ही देखिए, मेरे अलावा भी और कहीं जा सकते हैं, आप देख सकते हैं। बट गाइज जो आपको सीरियसली जो आता है एग्जाम में उसके लिए बस मैंने पढ़ाया हूँ, तो उसके दोस्तों आप ये चाहते हैं तो देख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको बताता हूँ फ्रेंड्स रीजनिंग में, तो रीजनिंग में आप मेहनत कर कर आराम से एक स्टूडेंट जो नॉर्मली स्टूडेंट जो कि कुछ नहीं जानता है वो भी फ्रेंड्स इसमें अच्छा खासा नंबर ले आ सकता है। दस नंबर तो उनको फ्री में आ जाएगा, लेकिन दस नंबर प्लस नंबर करने के लिए आपको थोड़ी बहुत इसमें पढ़नी पड़ती है और वो आपको पढ़नी नहीं, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो ये कहूँगा फ्रेंड्स कि अगर आपके पास एस एस सी का बुक है या फिर कुछ किसी तरह का बुक है फ्रेंड्स, अगर आप प्रैक्टिस करते हैं या फिर आप मेरा ही वीडियो देखकर मेरी ही क्वेश्चन से प्रैक्टिस करते हैं तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, आप उसको प्रैक्टिस कीजिए। अब से दोस्तों मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप में इसका प्रैक्टिस सेट भी आपको धीरे धीरे मैं आप लोग को करवाना चाहता हूँ। मैंने एक यहाँ पर एक प्रैक्टिस सेट भी लाई थी जिसमें आपको मिक्स रीजनिंग पढ़ाई थी मैंने, आपने शायद देखा भी नहीं होगा। तो मैं उस मिक्स रीजनिंग जिसमें एक लाया था, मैं बस उसी एक वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, जाके वहाँ से आप देख सकते हैं। उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके वहाँ से देख लीजिएगा। तो वो दोस्तों कीजिए और यहाँ से आप काफ़ी आसानी से नंबर ले आइए। दोस्तों यहाँ मैं बता दूँ कि अगर आप लास्ट एंडिंग पॉइंट पर कुछ बात नहीं करेंगे गौर, तो फिर आपको यहाँ पर एग्जाम में आपका कम नंबर आपको छाँट सकता है। इसलिए लास्ट एंडिंग पॉइंट पर कुछ बातें जो मैं बताया फ्रेंड्स, उसके बाद आप ध्यान दीजिए। अब दोस्तों आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे टफ आपको जो है और सबसे अधिक नंबर भी देने वाला, वो है अपना जीके। ये तो सही सुना, क्योंकि जीके एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर बिना पढ़े हुए आपको कुछ नहीं होगा। इसमें जीए जीएस भी आती है, करंट अफेयर्स प्लस इसमें इंक्लूडिंग भी होती है। तो ये एक ऐसा टॉपिक्स है जिसके अंदर में गाइस आप लोगों को पढ़नी पड़ेगी, बिना पढ़े हुए यहाँ से फ्रेंड्स आप लोगों को नहीं होगा, क्योंकि इसमें आपको पढ़ने के अलावा याद भी करनी पड़ती है। इसमें प्रैक्टिस की कोई जरूरत नहीं है। इसमें जितना अधिक आपके पास मेमोरी पावर है, जितना आप याद किए हैं, उतना अधिक नंबर आप यहाँ से इंक्रीज कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको और भी बता दूँ कि मैंने आपको अभी तक कितना कितना वीडियो बना दिया। मैंने दोस्तों आपको जीए के मतलब जीके के ऊपर में लूसेंट सा लूसेंट से काफ़ी शॉर्ट नोट्स में ज्योग्राफी की तीन पार्ट वीडियो बनाई, जिसके अंदर मैं पूरी की पूरी ज्योग्राफी खत्म कर दिया और उस तीनों पार्ट का वीडियो का लिंक मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके फ्रेंड्स वो देख सकते हैं आप काफ़ी आसानी से। दोस्तों अब आते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर में। उसके बाद दोस्तों मैंने आपको पॉलिटी साइंस की सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको करीब करीब दो सौ से लेकर तीन सौ क्वेश्चन आप लोग को मैं दे चुका हूँ। तो उसकी क्लास जाके मेरे बिहार बेड के प्लेलिस्ट से कर लेना, ठीक है। उसका बिहार बीएड प्लेलिस्ट में उसकी लिंक मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों हिस्ट्री से मैंने मॉडर्न हिस्ट्री और ढेर सारे हिस्ट्री जो है उससे भी कुछ जुड़े कुछ क्वेश्चन। उसके अलावा दोस्तों मैंने इंपॉर्टेंट जैसे कि आपको नदी, बांध, ये सब जुड़े कुछ क्वेश्चन मैंने करवा दिए, जाके वहाँ से आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स मैं बता दूं कि जीए जो है फ्रेंड्स, अगर कोई भी स्टूडेंट्स नॉर्मली अगर पढ़ा हुआ है या फिर थोड़ा बहुत कंपटीशन एग्जाम दिया है, कंपटीशन एग्जाम तैयारी किया है नॉर्मली, तो जीए में तो वो जीए जीएस में वो दस नंबर से बारह नंबर आसानी से ले आएगा। लेकिन उसके अलावा उनको लाना है नंबर, तो जो जो टॉपिक एग्जाम में पूछता है बस उसी उसी टॉपिक से उनको पढ़ना होगा और उसी उसी टॉपिक की तैयारी उनकी करनी पड़ेगी फ्रेंड्स। तो मैंने आपको पहले ही कहा कि मैंने आप, मैं आपको अगली वीडियो जस्ट इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें बता दूंगा कि कौन से टॉपिक से कितना अधिक ध्यान देना है और कहाँ से पढ़ना है, वो मैं दोस्तों आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो आप जीए से भी आप नंबर उठा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आप आते हैं यहाँ पर आपको इंग्लिश के अंदर में। तो फ्रेंड्स इंग्लिश के अंदर में अगर आप बिहार बोर्ड के हैं फ्रेंड्स, तो मैं ये कहूँगा कि आप फालतू के चक्कर में मत पड़िए।
आपको बस यहाँ पर आपको बस अपने अंदर एक तय कर लेनी है कि जितना बनेगा उतना मेरे लिए बेहतर होगी। पंद्रह नंबर जितना भी हमसे बनेगा, पाँच छः बन जाएगा, मैं बना के चलाऊंगा। तो इसमें क्या होती है, निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो आप चाहे तो आंख बंद कर ए बी सी भी रंग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स मैं ये कहूँगा कि अगर आपको सिर्फ पैसेज बनेगा तो फिर पैसेज बनाइए, अगर आपसे बनता है प्रीपोजिशन वाले कुछ शब्द वो बनाइए, अगर आपको नहीं बनता है तो मेरी प्रीति मैम आपको पच्चीस से तीस क्लास ला चुकी है इंग्लिश की, वो कीजिए। आपको उन सभी का जो है आपको वीडियो लिंक तो मैं नहीं दे सकता हूँ कि उन सभी का, लेकिन मैं आप जाइएगा बिहार बीएड के प्लेलिस्ट में तो आपको वो चीज़ मिल जाएगी फ्रेंड्स, तो आप जाके वहाँ से भी उसको देख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे मैं बता दिया फ्रेंड्स कि आपको कैसे करनी है तैयारी बिहार बीएड के ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी से, मैं फ्रेंड्स आपको बता दिया। और इन इन तरीकों की मदद से आप काफ़ी आसानी से नंबर अपना इंक्रीज कर सकते हैं। मैंने आपको फिर से मैं आपको रिवाइज करवाया था, ठीक है। रिवाइज मतलब फिर से मैं बोल देता हूँ ताकि आप जो भूल गए होंगे, इतनी लंबी वीडियो में आपने देखा वो भूल गए होंगे आप, तो मैं फिर से आपको बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको ध्यान देना है टीचिंग एप्टीट्यूड पर, जहां पर आपको फ्री में नंबर मिल जाएगी। इसके लिए आपको एक से लेकर तेरह तक की क्लास कर, कर लीजिए, मैं उन सभी का वीडियो लिंक दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको ध्यान देना है अपने रीजनिंग पर। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ के, जहाँ से आप काफ़ी आसानी से अच्छा नंबर उठा सकते हैं, बस मोर देन प्रैक्टिस। उसके लिए मेरी ढेर सारी वीडियो आ चुकी है, मैं उसका लिंक तो नहीं दे रहा हूँ, लेकिन आप जाइएगा बिहार के प्लेलिस्ट में तो मेरी हर एक क्लास मिल जाएगी, या फिर कहीं और से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, या फिर आप कंपटीशन में बुक उठा के भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ध्यान देना है जी के, जी, आपको जी के अंदर में, क्योंकि देखो जीके एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां से आपको मेमोरी पावर याद करनी पड़ेगी या आपको ध्यान देना पड़ेगा। मैंने ढेर सारी वीडियो बनाई है, तो मैं आपको Lucent का तीन पार्ट जो आपको ज्योग्राफी की है, हिस्ट्री की इंपॉर्टेंट का पीडीएफ दे रहा हूँ, मतलब पीडीएफ नहीं, इसका लिंक दे रहा हूँ वीडियो का, ताकि आप देख लेना या फिर खुद से भी नोट कर लेना। उसके बाद दोस्तों आप आते हैं हिंदी के ऊपर में। तो फ्रेंड्स हिंदी के ऊपर में मैंने बता दिया कि मैंने आपको सात से आठ क्लास लाया है, मैं उन सभी का वीडियो लिंक दे रहा हूँ, जाके वहाँ से आप देख लेना। उसके बाद दोस्तों आते हैं इंग्लिश के ऊपर में। तो इंग्लिश की प्रीति मैम क्लास करवा चुकी है ढेर सारी, उन सभी का पीडीएफ तो आपको ऑलरेडी मेरे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल भी है, जाके आप वहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट बात पर कि यहाँ पर ये है कि अगर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कौन से टॉपिक्स पे कितना कितना नंबर आता है। और दोस्तों आप आते हैं कि कितना सारे स्टूडेंट्स हैं पूछते हैं सर पीडीएफ आपके कहाँ से डाउनलोड होगी। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि मैं सभी इंपॉर्टेंट पीडीएफ तो वैसे मेरे पेड मेंबरशिप जो लिए हुए हैं ओनली ट्वेंटी रुपये पेड करके लिए हुए हैं उनको देता हूँ। लेकिन फ्रेंड्स अगर अब, अब अभी आप पेड करेंगे तो आपको मैं नहीं दे सकता, क्योंकि तो इतने सारे पीडीएफ हो गए हैं, करीब करीब आपको एक सौ बीस से लेकर एक सौ चालीस पीडीएफ हो चुके हैं, उन सभी को देना काफ़ी मुश्किल है। तो तो मैं आपको धीरे धीरे कोशिश कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पर डालने के लिए, जो फ्री वाले हैं वो भी पाले। फ्रेंड्स क्या करना है आपको, मेरे टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों आपको जानी है, ठीक है, और वहाँ पर मेरा चैनल का नाम है educational point, E D U C A A. देखो ये मेरा चैनल है, ये पब्लिक चैनल है फ्रेंड्स, ठीक है, ये वाली चैनल देखो यहाँ पर एक दो हज़ार बावन आदमी जुड़े हुए हैं, जिस पर क्लिक कर लेना और इससे मुझे जुड़ जाना, यहाँ से मुझे ज्वाइन कर लेना। उसका तो आते हैं तो पीडीएफ कहाँ डाउनलोड करें फ्रेंड्स। देखो पीडीएफ के लिए दोस्तों मैं आपको डायरेक्ट भी लिंक दे दिया हूँ, मैं आपको दिखाई देता हूँ फ्रेंड्स। देखिए मैं आपका पीडीएफ के लिए ये देखो यहाँ पर ये देखो ये आपको डायरेक्ट लिंक दिया हुआ, बस इस पर क्लिक करो आ जाता कि वहाँ से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डाउनलोड कर लो फ्रेंड्स। नहीं तो फ्रेंड्स अगर डाउनलोड नहीं हो फ्रेंड्स, देखो यहाँ पर इस लोगो पर क्लिक कर लेना। लोगो पर क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर आती है फाइल, है ना, ये वाली फाइल, इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद देखो उसको ऊपर करना, ऊपर करने के बाद देखो यहाँ पे एक सर्च बॉक्स आती है, ये, ये वाली, इसमें बस आप बी एड लिख दो, बी एड, उसके बाद जितनी भी मेरी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है वो सभी के सभी मैं आपको यहाँ पर दे दिया हूँ, जाके आप वहाँ से काफ़ी आसानी से पीडीएफ डाउन कर सकते हैं। तो बस गाइज आज की वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताना, और ये प्री प्लानिंग के मदद से आप लोग कितना नंबर बढ़ा सकते हो ये भी अपना डिस्कस करना, कि दूसरे को हेल्प करना बहुत ही बनता है बस। तो आज की वीडियो में इतना ही लेता हूँ विदा। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो पता ही क्या करना है, लाइक करना है, और जो दोस्तों नहीं जानते इसके बारे में उसके पास शेयर भी करनी है, ग्रुप में भी शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता चले कि हाँ कि भाई ऐसे ऐसे पढ़ने से बेनिफिट मुझे होगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर न्यू मेंबर हो सब्सक्राइब भी कर लो और दोस्तों के साथ में शेयर भी करो, और कुछ भी हो प्रॉब्लम तो नीचे पूछ लो, मैं आपको बैठा हुआ है। मेरे इंस्टा आईडी भी दोस्तों आ सकते हैं, इंस्टा आईडी का भी आईडी है educational rkpoint, आप जाके फ्रेंड्स वहाँ भी आ, आ सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, गुड बाय, जय हिंद।